देखिए, बड़ी संभावनाओं से भरा हुआ है भारत का Pharma Sector और इसीलिए इस पर फोकस बढ़ाने की भी आवश्यकता है। कारोबारी लिहाज से भी और आम आदमी की जरूरतों के लिहाज से भी ये बड़ा इंपॉर्टेंट सेक्टर है। इस पर बातचीत करने के लिए इस वक्त मेरे साथ बेहद खास मेहमान जुड़ चुके हैं। हमारे साथ हैं Gangwal Group of companies के Managing Director Anil Jain साहब। अनिल जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे शो पर। सर, जैसा कि मैंने कहा कि बड़ा इंपॉर्टेंट सेक्टर है और वैल्यू की अगर हम बात करें तो 41.7 बिलियन डॉलर का इंडियन फार्मास्यूटिकल सेक्टर है। अभी वॉल्यूम के हिसाब से तीसरा ग्लोबली सबसे बड़ा सेक्टर है। पैंसठ बिलियन डॉलर का शायद हो जाएगा 2024 तक और दोगुना हो जाएगा सिर्फ छह सालों में 2030 तक 120 बिलियन डॉलर्स का। इतना बड़ा संभावनाओं से भरा सेक्टर सर, इतना शानदार ग्रोथ इसमें, लेकिन उसके बावजूद बड़े पेन पॉइंट्स हैं सर। मैं आपसे सीधा सीधा पूछूँगा सर, इतना बड़ा सेक्टर हमारा है, आम आदमी को सस्ती दवाइयाँ मिलें, इसके लिए कौन-कौन से पेन पॉइंट्स हैं इस सेक्टर के जिनको एड्रेस करना होगा? सर आप म्यूट हैं अनिल जी, अगर आप उसको अनम्यूट कर दें उसके बाद।
सॉरी दीपक जी, बहुत बहुत धन्यवाद।
यस यस
Thank you very much for this opportunity. Deepak ji, Bharat जो है वर्ल्ड का फार्मास्यूटिकल फार्मास्यूटिकल की प्रोडक्शन फैसिलिटी मानी जाती है। वर्ल्ड की सारी दवाइयाँ मतलब थर्ड बिगेस्ट प्रोडक्शन इंडिया में है, ये आपको भी पता है, आपने अभी भी बताया। पेन पॉइंट्स के लिए मैं अगर बोलूँगा तो सबसे इंपॉर्टेंट है तो इनोवेशन। अपने यहाँ पे इनोवेशन होता ही नहीं है, कुछ भी नई चीज यहाँ पे इजाद नहीं होती है। फॉर एग्जाम्पल कैंसर की सारी दवाइयाँ बाहर से आती है, कोई न्यू केमिकल एंटिटी नहीं बनी है यहाँ पे इंडिया में, ये बहुत बड़ा एक तकलीफ वाला काम है। दूसरे फेक ड्रग्स, इंडिया में फेक ड्रग्स बहुत बड़ा प्रॉब्लम है। अब इसके अंदर अगर एफडीए को बहुत ज्यादा मैन पावर दे तो उससे बहुत फर्क पड़ सकता है। फिर हमारा infrastructure अगर डेवलप होगा तो सप्लाई चेन बढ़ेगा, सप्लाई चेन अच्छा हो जाएगा तो जो एक्सेस है सब जगह पे चीपर और फास्टर एक्सेस हो सकता है। और छोटी कंपनियों के लिए अगर एक कॉमन डिजिटल प्लेटफॉर्म गवर्नमेंट बना के दे देवे, जो प्रोडक्शन की रिकॉर्डिंग, डेटा का protection, data retrieval, efficient planning, ये सब करे तो ये सबसे क्या होगा कि जो कॉमन आदमी है और सारे स्टेक होल्डर्स है जितने भी है फार्मा में कनेक्टेड, प्रोड्यूसर है, मार्केटिंग है, डिस्ट्रीब्यूटर है और खासकर जो आम आदमी है, इन सबको दवाइयाँ सब्सटेंशियली मतलब रिड्यूस रेट में मिल सकती है।
हम्म, बिल्कुल। अच्छा सर, एक चीज जब जब मैंने Pharma Sector की बात करी और कोरोना काल में खास तौर से, तो बार बार एक चीज का जिक्र हुआ सरकार के स्तर पर, आप जैसे जो बुद्धिजीवी हैं सेक्टर के उनके स्तर पर, कि साहब एपीआई की जो निर्भरता है खास तौर से चीन में, अब ग्लोबल एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट्स का अगर आप पूरा मार्केट देखेंगे सर तो ये दो सौ पैंसठ यूएस डॉलर का है, 2026 में ये हो जाएगा दो सौ पैंसठ बिलियन यूएस डॉलर्स का, माफ कीजिएगा, है ना। सीएजीआर का आप देखिए शानदार छह दशमलव सात फीसदी सीएजीआर के, सीएजीआर के साथ ये ग्रो कर रहा है।
2026 में आ, अगर हम चाइना का देखें तो वो 35 बिलियन को पार कर जाएगा सर। यूएस का अगर आप देखेंगे तो 71 बिलियन 2021 का ही है। मतलब पूरी दुनिया में एपीआई का जो मार्केट है वो शानदार है, लोग इसका फायदा भी उठा रहे हैं। हमारे पास वो अपॉर्चुनिटीज है नहीं, बार बार हम एपीआई के मामले में पीछे छूट जाते हैं। क्या ऐसा किया जाए सर कि एपीआई पर हमारी खास तौर से चाइना पर जो निर्भरता है वो खत्म हो, हम घर में ही एपीआई बनाना शुरू करें?
दीपक जी, चाइना पे निर्भरता कम करनी है ये तो एकदम आवश्यक है। सारी दुनिया, सिर्फ भारत ही नहीं, सारी दुनिया चाइना प्लस वन स्ट्रेटेजी पे काम कर रही है फार्मास्यूटिकल्स में। तो ये एकदम निश्चित है कि चाइना के ऊपर हमारे को निर्भरता कम करनी ही पड़ेगी। इसमें कुछ चीजें जो मैंने सोचा है, क्योंकि मैं भी एक प्रोड्यूसर हूं, तो सबसे बड़ी बात जो आती है, एफ्लुएंट ट्रीटमेंट प्लांट, दो बड़ी कॉस्ट है फार्मास्यूटिकल दवाई बनाने में, एक एफ्लुएंट का डिस्पोजल और दूसरा यूटिलिटी एंड पावर। ये दो चीज अगर गवर्नमेंट बहुत अच्छी तरीके से सब्सिडाइज करे और बहुत अच्छा infrastructure प्रोवाइड करे और रिड्यूस्ड रेट पे, तो इंडिया में चीपर दवाई बनाना बहुत बड़ा मुश्किल काम नहीं है, इसमें कोई दो राय नहीं है। फिर दूसरी एक चीज है कि यूनिवर्सिटी और इंडस्ट्री का कोलैबोरेशन, हम एजुकेशन दे भी रहे हैं पर यूनिवर्सिटी और इंडस्ट्री का कोलैबोरेशन नहीं हो रहा है। और जो incentives है वो इंसेंटिव खाली एक टोकन जैसा इंसेंटिव इंसेंटिव नहीं होना चाहिए, सब्सटेंशियल होना चाहिए, तब जाके लोगों को इंटरेस्ट आवे। पैसा लगाने के लिए पैसा खूब है भारत में, बट हर कोई बिजनेसमैन चाहता है कि उसको एक प्रॉफिटेबल अपॉर्चुनिटी मिले। एंटीबायोटिक्स जैसे सबसे बड़ा इंपोर्ट है, तो मैं बोलता हूं कि सबसे पहले एंटीबायोटिक्स के ऊपर अगर हम लोगों ने फोकस किया तो वो हो जाएगा, और शायद गवर्नमेंट कर भी रही है। और मेरा दूसरा एक चीज है कि nutrition, ना आप फार्मा की बात कर रहे हैं, nutrition भी फार्मा का ही हिस्सा है या फार्मा nutrition का हिस्सा है, तो इसके अंदर तो भारत बहुत पिछड़ा हुआ है, फार्मा में तो बहुत आगे है।
बिल्कुल।
एक सिंपल प्रोडक्ट, अपना देश भारत दूध में, लिक्विड मिल्क में सबसे बड़ा प्रोड्यूसर है, पर उसके डेरिवेटिव्स कुछ भी नहीं है।
हम्म।
एक simple product like whey protein concentrate हो गया या आइसोलेट हो गया, हम प्रैक्टिकली 20 से पच्चीस हजार टन इंडिया में इंपोर्ट करते हैं।
हम्म।
सोया प्रोटीन, कितनी सोया की खपत होती है इंडिया में, पर पंद्रह हजार टन सोया प्रोटीन को इंपोर्ट करते हैं। तो ये सब चीज अगर गवर्नमेंट ध्यान देवे और इसके ऊपर करे तो I think China के ऊपर तो निर्भरता कम करनी भी चाहिए और हो भी जाएगी।
अच्छा, ओवरऑल सर हम सब जानते हैं कि भाई स्वास्थ्य के ऊपर जो जीडीपी पर हमारा जो खर्चा है वो बहुत कम है। अगर हम कंपेयर करेंगे तो हमारे आस पड़ोस के कई ऐसे देश हैं, इनफैक्ट बांग्लादेश जैसे भी देश हैं जो हमसे शायद आगे हैं स्वास्थ्य पर। हमारा जीडीपी का डेढ़ परसेंट, वन पॉइंट थ्री थोड़ा ऊपर ऊपर नीचे हो जाता है। ढाई फीसदी का हमने लक्ष्य जरूर रखा जरूर है, लेकिन हम वहां तक पहुंच नहीं पा रहे हैं। और अब जो है सर, डिमांड ये की जा रही है कि ओवरऑल जीडीपी का खर्चा आप स्वास्थ्य पर बढ़ाइए। तो आप जो कह रहे हैं nutrition पे, फार्मा के पूरे इंडस्ट्री पे, हेल्थ केयर पर, अगर ओवरऑल हम जीडीपी का खर्चा बढ़ाते हैं तो सारे पेन पॉइंट्स को हम कवर कर रहे होंगे। यही आपकी एक्सपेक्टेशंस होंगी सर बजट से इस बार?
तो बजट के बारे में मैं ऐसे बोलूं कि आज देखिए, आज जो pandemic चल रहा है और इसमें फार्मा कंपनियों ने, हेल्थ वर्कर्स ने जो मिलके और सारे स्टेक होल्डर्स ने जो काम किया है वो लाजवाब है। इसमें कोई दो राय नहीं है कि फार्मा कंपनी एकदम अग्रिम होके और प्रोएक्टिवली, मुझे पता है कि कुछ फार्मा ओनर्स, कुछ रॉ मटेरियल्स नहीं मिल रहे थे तो ओनर्स पच्चीस पच्चीस हजार करोड़ के ओनर्स कंपनियों के वो फोन कर रहे हैं कि कैसे कहां से रॉ मटेरियल मिलेगा, ये हमको चाहिए। तो I would say कि सबसे पहले तो फार्मा को, हम लोग को, ये हीरोज को, they are unsung heroes, they should be saluted I would say. फिर बजट के एक स्ट्रॉन्ग इंपेटस देना चाहिए सब्सिडीज, जैसे डिजिटाइजेशन का एक थ्रस्ट देना चाहिए। फिर इंफ्रा का मैं बोल चुका हूं, मेडिकल insurance, मेडिकल insurance हमारे यहाँ पे मेडिक्लेम के नाम पे होता क्या है, कुछ भी नहीं, इतनी सारी प्रॉब्लम है और लोअर लेवल पे तो मेडिक्लेम जाता भी नहीं है।
हम्म।
फिर इनोवेशन के लिए टैक्स ब्रेक्स, ये बहुत इंपॉर्टेंट टैक्स ब्रेक्स और बहुत अच्छी मात्रा में देनी चाहिए। फिर एनपीपीए को हटा देना चाहिए मेरे हिसाब से, because price का कैपिंग तो कंपटीशन डिसाइड करेगा। तो जैसे ही ये खत्म होता है एनपीपीए तो बहुत सारे लोग प्रोडक्शन में आना चाहेंगे और प्राइस कम भी होगी। तो ये कुछ चीजें हैं जो मैं सोचता हूं कि, और जीडीपी को अगर बढ़ा दिया as a percentage total capital allocation ज्यादा कर दिया तो ऑब्वियसली, और बहुत बड़ी मात्रा नहीं चाहिए, बीस पच्चीस हजार करोड़ चाहिए, which is not a big thing for India, For a country like India.
हम्म। Exactly.
इतना सा ही तो करना है खाली।
बिल्कुल, और आपके पास दो साल का तो अनुभव भी है, आपके, आपने पूरा pandemic काल देखा है, so it, it's a, it's a big and good opportunity अगर सरकार इसमें एलोकेशन बढ़ाती है। ये वक्त की जरूरत भी है और, अ, मेरे ख्याल से इस देश के एक एक बाशिंदे के लिए इस वक्त सबसे आवश्यक चीज भी। बहुत बहुत शुक्रिया सर, अ, न सिर्फ फार्मा बल्कि आपने पूरे हेल्थ केयर को भी कवर कर लिया आज। बहुत अच्छा लगा आपसे चर्चा करके। हम उम्मीद करते हैं कि जो भी Pharma Sector की उम्मीदें हैं इस बजट में जरूर पूरी हो।